नमस्कार, MS Classes में आप सभी का स्वागत है। आज हम मोहन राकेश के नाटक आधे अधूरे के बारे में पढ़ेंगे, चर्चा करेंगे। मोहन राकेश के द्वारा जो ये नाटक लिखा गया है आधे अधूरे का प्रकाशन सन 1969 में हुआ था। हिंदी नाटक जगत में इस नाटक का अत्यंत महत्वपूर्ण स्थान है। यह नाटक वर्तमान जीवन से सीधा सीधा एक स्पष्ट संबंध भी रखता है। इसमें एक ऐसे परिवार के संघर्षों की कथा है जो विशुद्ध रूप से मध्यम वर्ग का है। पारिवारिक विघटन की दुर्घटना को समस्यात्मक स्वरूप में नाटककार ने अत्यंत सशक्त ढंग से प्रस्तुत किया है। मोहन राकेश ने इस नाटक में वर्तमान युग को आधार बनाकर व्यक्ति, परिवार और समाज के महत्वपूर्ण संबंध संदर्भों की प्रस्तुति की है। इसमें व्यक्तिगत स्वतंत्रता, स्त्री पुरुष संबंध, यौन संबंध, पारिवारिक मूल्य, आर्थिक मूल्य इत्यादि जो तत्व हैं, जीवन के तत्वों को लेकर गहन विमर्श की आवश्यकता उत्पन्न करने वाली अभिव्यक्ति प्रदान की है। आधुनिकता का सर्वाधिक महत्वपूर्ण पहलू है व्यक्ति स्वतंत्र और मोहन राकेश ने अपने इस नाटक में विभिन्न पात्रों के माध्यम से इस व्यक्ति स्वतंत्रता का सफल चित्रण किया है। नाटक का प्रत्येक पात्र व्यक्तिगत स्वतंत्रता चाहता है और वह पूर्ण रूप से दायित्व मुक्त होकर सबके मन मार्गी हैं, क्योंकि किसी के प्रति संबद्धता अनुभव नहीं करता है। आधुनिक जीवन में प्रत्येक व्यक्ति की यही सबसे बड़ी आकांक्षा व्यक्तिगत स्वतंत्रता के लिए इस नाटक के पात्रों की छटपटाहट देखी जाने योग्य है। ये सभी पात्र अपने अपने अस्तित्व का स्वतंत्र स्वरूप चाहते हैं, जिससे वे अपने जीवन की सार्थकता को प्रमाणित कर सकें। उनकी यही अस्तित्व की जो खोज है, इस नाटक के आधुनिकता बोध का सर्वाधिक सशक्त पहलू है। यह खोजबीन में कहीं एक अपराध बोध सा भी उत्पन्न करती है। आधुनिक के जितने भी स्वरूप और संदर्भ माने जाते हैं, उनमें प्रमुखतम यही है कि अस्तित्व बोध। इस नाटक पर अस्तित्ववाद बुरी तरह हावी हो गया है। जितनी गहराई से अस्तित्व बोध का संकट राकेश के पात्रों में आधे अधूरे में है, संभवतः बहुत नाटकों में भी है। यह अस्तित्ववाद इस नाटक पर इस कदर हावी है कि जैसे व्यक्ति का महत्व ही मिट गया हो। यह एक ऐसा मशीनी पुर्जा है जिसे वह चाहो जहाँ चाहे फिट कर दो, जैसे भी हो हटा दो, प्रत्येक पात्र अपने अपने अस्तित्व को लेकर एक उसी प्रकार की विचित्र स्थिति में रहता है। आधे अधूरे के संदर्भ में डॉक्टर जगदीश शर्मा का भी यह कथन है कि परिवार के भीतर वह संघर्ष बाहरी संबंधों के परिप्रेक्ष्य में विकसित हुआ है। स्त्री अपनी आर्थिक आत्मनिर्भरता का उपयोग कर रही है, अपने बाहरी संपर्कों के संबंध में पति की ओर से उठाई गई आपत्तियों की अवहेलना करने के लिए भी करती है। इस नाटक में पति पत्नी के संबंधों को लेकर भी गहरी और विशिष्ट टिप्पणी की गई है। पति पत्नी के संबंधों का जो ये स्वरूप है, जब जब विद्रूपता या विकृति ग्रहण करता जाता है, तब तक उनका ही नहीं वरन समस्त परिवार का जीवन का एक गहरे कुएँ में विघटन होता हुआ दिखाई देता है और जहाँ विघटन के अतिरिक्त और कुछ भी नहीं है। इसी प्रकार का जो मनोभाव चित्रण है सावित्री का मिलता है, वह अपने पति से के बारे में स्पष्टतः कहती है। वो कहती है कि हमेशा हर चीज़ के लिए उसे किसी न किसी का सहारा चाहिए। अब आधे अधूरे में प्रेम संबंधों के आधुनिक स्वरूप का जो भी चित्रण किया गया है, यहाँ प्रेम संबंध भावनाओं की दीवार बनाकर खड़ा हो गया है, जैसे जो किसी भी समय गिर भी सकती है। नाटककार ने प्रेमी प्रेमिका के आपसी संबंधों को टूटते हुए दिखाया है। इसमें प्रेम और विवाह का पारिवारिक परिप्रेक्ष्य में आधुनिक चित्रण भी है। उनके इस व्यंग में एक आधुनिक नौकरी पेशा स्त्री की छिछली महत्वाकांक्षा से उपजी घर परिवार की समस्या भी एक चिंता है। सावित्री जैसी जो जिस प्रेम मार्ग में चल रही है या चलती है, उसमें सफल नहीं हो पाई और सभी पात्र एक दूसरे के प्रेमी प्रेमिकाओं से पूर्ण रूपेण परिचित हैं। मोहन राकेश का ये जो नाटक है आधे अधूरे, ये प्रयोग के धरातल पर खड़ा होकर अत्यंत सफलता से हिंदी नाट्य जगत का मार्गदर्शन कर रहा है।
इसमें होता यह है कि संदर्भों को लेकर नाटककार अपना नाटक रचता है, लेकिन हो यह जाता है कि संदर्भ बदलते चले जाते हैं और जीवन की संभावनाओं का नव दिक विस्तार होता रहता है। इसी कारण एक ही लेखक की रचना भी बदलती रहती है, जो साहित्यकार उस परिवेश के प्रति प्रतिबद्ध है, वह कभी भी अपने को स्वयं को दोहराएगा नहीं। और राकेश के यहाँ भी इसी दोहराव का सर्वथा अभाव है। इसी कारण राकेश ने आधे अधूरे के प्रयोग के निर्वाह का पुरजोर प्रयास भी किया है। मोहन राकेश ने अपने पात्रों के स्तर से इस प्रयोग के को प्रारंभ किया। सिंघानिया यद्यपि आत्मतुष्ट है, किंतु आशंकित रहता है। तो जगमोहन का जीवन दर्शन ही अपनी सुविधा पर टिका हुआ है। और मक्कार किस्म का जुनेजा, ये सब के सब जो वे लोग हैं जिनका अपने बारे में वह आकलन है कि ज़िंदगी से अपनी लड़ाई हार चुके हैं। राकेश ने सिंघानिया, जगमोहन और जुनेजा को महेंद्र नाथ के ही अलग अलग मुखौटे बताया है। और ये मुखे, मुखौटे संघर्ष क्षमता से हीन, खोखले एवं पलायनवादी रहे हैं। लेखक ने एक ही व्यक्ति से इस सभी प्रकार के प्रयोग करवाए हैं और यही प्रयोग प्रयोग करना है। इसलिए नहीं किया गया कि ऐसा करके राकेश ने एक ही व्यक्तिगत या व्यक्तित्व के विभिन्न विभाजित अंशों को प्रतीकात्मक रूप दिया है, बल्कि आज जो महेंद्र नाथ पलायनवादी संघर्ष के लिए अक्षम और खोखला, यहाँ तक कि जीवन के संग्राम में पराजित दिखाई देता है, वह पहले ऐसा नहीं था, किंतु व्यावसायिक असफलता के कारण वह ऐसा हो जाता है। यह महेंद्रनाथ सादवादी प्रवृत्ति का एक बन जाता है। यहाँ तक कि मोहन राकेश ने इस परिवार के बच्चों को भी पोर्नोग्राफी से ग्रस्त बताया है और विशेषकर छोटी लड़की बिन्नी का, बड़ी लड़की बिन्नी की चरित्र सृष्टि को राकेश ने वर्तमान जीवन की विद्रूपताओं को यह छटपटाता हुआ व्यक्तित्व बनाया है। जीवन की ये जो त्रासद अनुभूतियाँ हैं, वे अपने पात्रों के साथ जोड़कर उनके माध्यम से तो छटपटाहट निकलवाना चाहते ही हैं, जो जीवन के कठोर धरातल पर नवोन्मेष की वांछा रखती है। यानी जब छोटी लड़की बिन्नी किन्नी के भाव, स्तर, चाल, यहाँ तक कि हर बात में विद्रोह का भाव भरा पड़ा है। यह खींच और असंतोष से अपने समूचे व्यक्तित्व को रंगे हुए है। यह बहुत सिर चढ़ी, मुंह फट, जिद्दी, आत्मकेंद्रित और बिगड़ी हुई लड़की है, जो अपमानित होकर भीतरी कक्षा में बंद हो जाती है तथा अपने बाहर आने से स्पष्ट मना भी कर देती है। मोहन राकेश ने इसका प्रयोग यह इस क्रम में किया है कि यहाँ सीमित ही नहीं रखा, अपितु प्रयोग के इन आयामों को, स्वरूपों को स्पष्ट रूप से प्रकट करने के लिए मंच निर्देशन, मंच सज्जा, संगीत और जो प्रकाश सज्जा के लिए शब्दावली व प्रतीकों का आश्रय लिया जाता है, वे तीन तरफ से कमरे में झांकने वाले तीन दरवाजों को तीन पुरुषों का प्रतीक बताया है। यह प्रयोग संगीत के स्तर पर भी परिलक्षित हो जाता है। मोहन राकेश ने जिस संगीत संयोजन का संकेत किया है, उसमें भावों के अनुरूप ही प्रयोग से सन्नद्ध कर दिया है, जबकि इसके अतिरिक्त वृहद संख्या में निर्देशों को भी स्थान दिया है, किंतु वे निर्देश कहीं भी निर्देशक की भ्रमित को भ्रमित नहीं करते, अपितु उसके लिए संपूर्ण परिवेश को एक सुलझे हुए रूप में रख देते हैं। वस्तुतः आधे अधूरे के प्रत्येक स्तर पर राकेश की प्रयोग धर्मिता में एक नवायाम, नया आयाम स्थापित किए हैं। संपूर्ण नाट्य रचना में यही वह प्रयोग है जिसे विलक्षणता से जोड़ा जा सकता है। आधे अधूरे नाटक आज भी हिंदी साहित्य जगत में मील का पत्थर माना जाता है और यहाँ तक कि भाषा को लेकर भी राकेश के भीतर एक छटपटाहट थी। वे खोए हुए शब्दों को खोजते रहते थे। स्वयं राकेश के ही शब्दों में हम कहेंगे कि वे कहते हैं, लगता है दिमाग में एक जंगल उभर आया है और कुछ ऐसा है जो गहरे सूनेपन के अंदर से भी एक अर्थ का आभास देता रहता है। वह कुछ जिसकी फड़फड़ाहट मन के किसी कोने में हर वक्त बनी रहती है। मन उस फड़फड़ाहट को पकड़ना चाहता है, उसे नाम भी देना चाहता है, परंतु बहुत कोशिश करने पर भी वह एक शब्द नहीं मिलता जो आदमी को पूरी तलाश और तलाश के हर उत्तर को व्यक्त कर सके।
मोहन राकेश ने अपने नाटकों में भाषा की स्थिरता को तोड़ने की कोशिश की है। वे भाषा को केवल शब्दों का समूह मात्र नहीं मानते हैं, बल्कि संबंध प्रक्रिया के एक नए नए संदर्भों में प्रयोग की एक नई अर्थवत्ता को प्रदान करने का प्रयास करते हैं। और आधे अधूरे की नाट्य भाषा नाटककार की इसी खोज का परिणाम है। यह राकेश की अपनी भाषा है, जिसे साधारणतः बोलचाल की भाषा बनाने का उन्होंने प्रयास किया है। यह वाक्यों की जो बनावट है, वो बदली हुई है। यह नाटककार यथार्थ से सीधी लड़ाई लड़ता है और उसकी भाषा उस यथार्थ को सीधे पकड़ कर रखती है। इसी कारण इस नाटक की भाषा बड़ी पैनी, तीखी और व्यंग भरी है। इस नाटक का निर्देशन जो कर चुके हैं ओम शिवपुरी की शब्दावली में यदि कहा जाए तो इस नाटक में आज के एक गहन अनुभव खंड को मूर्त करने के लिए हिंदी के जीवंत मुहावरों को पकड़ने की सार्थक और प्रभावशाली कोशिश की गई है। पहले वाचन के समय में ही मुझे इसकी भाषा में बड़ी कोशिश लगी थी और कहना ना होगा कि इस नाटक की एक अत्यंत महत्वपूर्ण विशेषता इसकी भाषा है। इसमें वह सामर्थ्य है जो समकालीन जीवन के तनाव को पकड़ सकें। शब्दों का चयन, उनका क्रम, उनका संयोजन सब कुछ वैसा ही है जो बहुत संपूर्णता से अभिप्रेत को अभिव्यक्त करता है। लिखित शब्द की यही शक्ति, उच्चरित ध्वनि समूह का यही बल है। अर्थात निष्कर्ष रूप से हम ये कह सकते हैं कि इन निष्प्राण शब्दों से मुक्ति और नई अर्थ शक्ति से संपन्न शब्दों का जो नाटकोचित प्रयोग प्रथमतः आधे अधूरे में मिलता है और आक्रोश, तेजी, कुड़न, बौखलाहट आदि से संपन्न जो ये एक नया तेवर पूरे नाटक में भाषा के भेष में से उभर कर हम सभी के समक्ष आता है। इस नाटक में मोहन राकेश ने साहित्यिक भाषा और जनभाषा के बीच का अंतर मिटाने का सराहनीय प्रयास भी किया है, गुरुतर दायित्व से परिपूर्ण प्रयास किया है तथा इसमें वे पूर्ण रूप से सफल भी हुए हैं।